सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? द War-God System की एपिसोड 87 के साथ हाजिर हूँ। एपिसोड की शुरुआत में हमें जियो दिखाया जाता है, जो अपने सामने गार्डियन को देखते हुए कहता है कि इसकी स्क्वाड तो एक वॉर गॉड रियलम जैसी लग रही है, पर चलो अब कोई नहीं, मुझे अब इस चीज से जरा जल्दी से डॉच करना होगा, नहीं तो मुझे यहाँ पे चोट भी लग सकती है। और फिर वो गार्डियन जियो के ऊपर अटैक करता है, पर जियो वहां से जंप करते हुए वहां से हट चुका होता है। पता ही वहाँ पे वो जमीन दिखाई जाती है जिसके ऊपर वो अटैक हुआ था, उसके ऊपर एक बड़ा सा क्रैक हो चुका होता है। जियो उसको देखते हुए कहता है कि इसके अटैक के अंदर कितनी ज्यादा स्ट्रेंथ है, इसकी जो स्वॉर्ड ऑरा थी वो इस जमीन के अंदर भी अभी तक प्रेजेंस कर रही है। और फिर जियो उसके अटैक को देखते हुए कहता है कि मैंने जैसा सोचा था वो वैसा अटैक तो नहीं है, इसने भले अभी इस जमीन के ऊपर एक दरार लेके आई हो, पर वो वैसा अटैक नहीं था जैसे मैंने सोचा था। क्या ये जो मेरे सामने ये जो गार्डियन आया है वो रियल गार्डियन नहीं है? क्या है शायद से इस गार्डियन का कोई इल्यूजन हो? चलो मुझे इसके ऊपर अटैक करके पता चलेगा। और वो ऐसा बोलता हुआ एक स्लैश उस गार्डियन के ऊपर मारता है, जैसे कान से ही वो जो गार्डियन की जो स्वॉर्ड होती है वो जरा से डैमेज होती है। और वो देखते हुए कहता है कि मैं बिल्कुल सही था, मैंने जो सोचा था वो एकदम सही था। ये ब-, ये जो गार्डियन है वो यहाँ पे रियली एग्जिस्ट नहीं करता है, ये तो बस उसकी एक ऑरा है। पर अभी फिलहाल भले उस गार्डियन की सिर्फ यहाँ पे एक ऑरा क्यों ना आ गई हो, तो भी ये बंदा बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, क्योंकि इसकी ऑरा को देखते हुए बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ फील हो रही है मुझे। और अभी फिलहाल मैंने इस ऑरा को एकदम ध्यान से देखने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि ये ऑरा बिल्कुल एक क्लोन की जैसे काम कर रहा है। और अब मुझे इस ऑरा को देखते हुए ऐसा लगता है कि ये जो चैलेंज होगा वो शायद से जरा हार्ड हो सकता है मेरे लिए। और फिर तभी वहाँ पे जियो का पैड आता है। जियो उसको देखते हुए जरा हैरान होता है और वो कहता है कि क्या कोई प्रॉब्लम हो गई है, क्या यहाँ पे कोई ऐसी गड़बड़ है जो मुझे नहीं पता चल रही हो पर तुम्हें पता चल चुकी हो, तो सब मुझे बताओ। और फिर तभी वहाँ पे वो जो पिलर्स होते हैं उनके अंदर कुछ स्लैशेस दिखाई देते हैं और वो स्लैशेस भी चमक रहे होते हैं। जियो उन पिलर्स को देखते हुए कहता है कि इन सारे पिलर्स के ऊपर भी वही स्लैश के निशान है जो बाकी के पिलर्स के ऊपर है। सो क्या इसका मतलब कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्या यहाँ पे सच में ये नाइन स्वॉर्ड्समैन है? और फिर तभी उतने में वहाँ पे नाइन शेडोज आ जाते हैं। जियो उन सारे शेडोज को देखते हुए कहता है कि यहाँ पे तो पूरे नाइन शेडोज आ चुके हैं और ये लोग चाहते हैं कि मैं इसके साथ बैटल करूं, वो भी अकेला। जियो उन सभी को देखते हुए सब परेशान हो चुका होता है और वो कहता है कि भाई ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया, अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया हो या कुछ गलत कर दिया हो तो प्लीज मुझे छोड़ दो यार। और फिर तो वो रियलाइज करता है कि अभी यहाँ पे इस चीजों का कोई भी टाइम ही नहीं है, मुझे जल्दी से अब यहाँ से जल्द निकलना ही होगा वरना मुझे ये लोग पूरी तरह से डैमेज कर देगी। और फिर तभी उतने में ही वो सारे जो गार्डियन के क्लोन्स थे वो जियो के ऊपर अटैक करने निकल चुके होते हैं और वो लोग यहाँ पे एक लेटर फॉर्म करते हुए जियो के ऊपर अटैक कर रहे होते हैं। पर तभी जियो एकदम तेज से वापस स्लैशेस मारने लग चुका होता है, जैसे कहां से वो उन सभी के अटैक से बचे जा रहा होता है। और वो कहता है कि अब मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है, मुझे ऐसे करते हुए इन सब से रुकना होगा। पर फिर वो तभी नोटिस करता है कि इन सभी शेडोज की जो पावर्स हैं वो अचानक से बढ़ती जा रही होती है, वो जो अटैक कर रहे थे उसकी बात कर रही है। और फिर तभी तुरंत ही वो सारे शेडोज जियो के ऊपर अटैक कर देता है, जैसे कहां से जियो को यहाँ पे ज्यादा डैमेज हो चुका होता है। जियो तभी तुरंत ही वहां से भागते हुए कहता है कि अगर ऐसे ही चलता रहा मैं तो यहाँ पे मरने वाला हूँ। और फिर जियो ऐसे बोलते हुए एक पिलर के पास चला जाता है और वो हाफते हुए कहता है कि मैं इस जगह पहुंचने के बाद ये सारे जो नाइन शेडोज हैं वो मेरे ऊपर अटैक क्यों नहीं कर रहे हैं। और फिर हमें वो शेडोज दिखाया जाता है, वो एक्चुअल में जियो के पास ही खड़े होते हैं पर वो जियो की तरफ अटैक नहीं कर रहे होते हैं। जियो उन सभी को देखते हुए कहता है कि अगर ऐसा ही चैलेंज मुझे इस जगह पे आके पूरा करना था तो उसे बहुत मुश्किल है। अरे फिलहाल भले मैं यहाँ पे सेफ ही क्यों ना हो, पर मुझे आगे चल के इस चैलेंज को खत्म करना होगा और खत्म करने के लिए इन्हें मारना होगा और इन्हें मारना मतलब बहुत ज्यादा मुश्किल है। और फिर जियो हीलिंग पोशन पीते हुए कहता है कि अभी यहाँ पे जो नाइन शेडोज हैं उनका रैंक इंटरमीडिएट वॉर लॉर्ड पे है और अभी उनका जो फाइटिंग एक्सपीरियंस है वो मेरे से भी काफी ज्यादा अच्छा है और अगर मैं इन लोगों के ऊपर एक साथ अटैक करने के लिए गया तो, तो मेरा बचना बिल्कुल नामुमकिन है। और अगर अभी यहाँ पे इन लोगों ने मेरे ऊपर फिर से वो कंबाइंड अटैक कर दिया तो, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी, क्योंकि जब जब ये लोग कंबाइंड अटैक यूज करते हैं तब तक इन लोगों की जो पावर होती है वो अचानक से बढ़ जाती है। और फिर तभी जियो को वहाँ पे कुछ लाइट होता है। एक्चुअल में वो जमीन को देखते हुए कहता है कि यहाँ पे जब उन लोगों ने मेरे ऊपर अटैक किया था तब वहाँ पे एक वर्ड टाइप हो चुका है जमीन के ऊपर। पर ये तो एक हैरानी सी बात है कि इन लोगों ने अटैक करते करते जमीन के ऊपर एक वर्ड टाइप कर चुके हैं। ये जो वर्ड है उसके ऊपर भी एक स्वॉर्ड ऑरा फील हो रही है मुझे। इनकी स्वॉर्ड स्किल्स तो कुछ ज्यादा ही बेहतरीन है। और फिर उसके बाद यू जरा सोचते हुए कहता है कि अबे देखो इन लोगों की जो शेडोज की पावर्स हैं वो एक्चुअल में एक इंटरमीडिएट वॉर लॉर्ड के लेवल की है और अभी इनकी जो स्वॉर्ड स्किल्स हैं वो एक्चुअल में वॉर गॉड रैंक की स्किल्स हैं। सर फिर भी मेरे पास एक चांस तो है, मैं इन लोगों से जीत तो सकता हूँ, पर मुझे अकेले इन लोगों के साथ बैटल करनी होगी। मतलब कि यहाँ पे जियो को किसी एक अपोनेंट को चूज करते हुए वहाँ पहले उसे हराना है, फिर बाद में किसी और को पकड़ना है, क्योंकि अगर वो एक साथ ही सबको मारने के लिए जाएगा तो, तो वो ही खुद पिटने वाला है। उसके बाद जियो गार्डियन की बात याद करते हुए कहता है कि उस गार्डियन ने मुझे मेंशन किया था कि मुझे यहाँ पे एक एडवांस्ड वॉर लॉर्ड रैंक की पावर चाहिए होगी इस चैलेंज को पूरा करने के लिए, पर फिलहाल मेरे सामने जो सिचुएशंस हैं वो तो बहुत ज्यादा खतरनाक हैं और अब फिलहाल मैं इसे छोड़ भी नहीं सकता। और तभी सिस्टम जियो को मैसेज देता है। सिस्टम जियो से कहता है कि एक अननोन स्किल डिटेक्ट हुई है, पर अभी फिलहाल वो जो स्किल्स हैं उसके बारे में कुछ ज्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, आप इस चीज के लिए जरा इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए। जियो मैसेज पढ़ते हुए हैरान होता है और वो कहता है कि ये War-God System मुझसे क्या कहना चाह रहा है, क्या अभी ये जो स्किल्स हैं उसकी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं है? अगर मुझे इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करनी होगी तो अब मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता है, मुझे अब इन लोगों के साथ बैटल करनी होगी। और वो ऐसा बोलता हूँ, वो एकदम तेजी से कुछ गार्डियंस के पास जाता है और वो एकदम तेजी से उन लोगों के ऊपर स्लैशेस मारता है। और फिर हमें अगले सीन पे डोंग दिखाई जाती है जो गार्डियन से कहते हैं कि मेरी जो इमरजेंसी मेडिसिन थी वो अभी खत्म हो चुकी है, सो क्या आप मुझे कुछ इमरजेंसी मेडिसिन दे सकते हो ताकि मैं यहाँ पे इसे जरा बचा सकूँ। वो गार्डियन उससे कहता है कि तुम तो बहुत ज्यादा क्लेवर हो, तुम यहाँ पे कुछ भी बहाना बनाते हुए एक चीज मांगना चाहती हो मुझसे जो कि मैं तुम्हें अभी नहीं देने वाला। सब इससे कान से तुम यहाँ पे अपना टाइम वेस्ट करना बंद कर दो और फिलहाल मैं तुम्हें एक और बात बता दूं, इस लड़की की जो चोटें हैं वो बहुत ज्यादा खतरनाक है। अगर इसे कुछ ही हील कर सकती है तो वो लाइफ पूल का पानी इसे बचा सकता है। इसके अलावा कोई भी मेडिसिन इसके बेकार ही है। और अभी देखो, मैं भी नहीं चाहता कि ये लड़का यहाँ पे मारे। और अभी एक्चुअल में मैं तुम लोगों की हेल्प भी कर ही देता, पर अभी यहाँ पे एक्चुअल में अभी इसे कहाँ से मैं तुम्हें उस पूल का पानी ऐसे ही नहीं दे सकता। तुम्हें ये चैलेंज पूरा करना होगा, उसके बाद ही तुम्हें मिलेगा। डोंग रोते हुए लियाओ से कहते हैं कि तुम जरा सा अपने आप को होल्ड करो जब तक जूफेन आए। जूफेन बहुत जल्दी वो एग्जाम पास करते हुए वापस आएगा, वो तुम्हारे लिए लाइफ पूल का वाटर लेके आएगा। तभी वो गार्डियन कुछ नोटिस करता है और वो तुरंत ही अपना एनर्जी यूज करते हुए डोंग और लियाओ को एक रॉक की मदद से वहां से छुपा देता है। और वो उन्हें छुपा हुए कहता है कि तुम लोग वहाँ पे एकदम चुपचाप रहना, मैं जब तक नहीं कहूँ तब तक तुम कुछ भी नहीं बोलोगे। और फिर तभी उतने में वहाँ पे एक आदमी आता है। वो गार्डियन उससे कहता है कि अभी जो कि तुम मेरे सामने आ चुके हो, तो बताओ क्या तुम मुझसे क्या छुपा रहे हो। वो आदमी हंसते हुए कहता है कि ये इस चीज में कोई भी शक नहीं है कि तुम इस जगह के एक ट्रू गार्डियन हो, क्योंकि मेरे आते ही तुम्हें मुझे डिटेक्ट कर लिया। तभी तुरंत ही गार्डियन अपने डोमेन को रिलीज करते हुए कहता है कि ये एक स्वॉर्ड डोमेन है, और वो ऐसा बोलते हुए उस आदमी के ऊपर ही अपना डोमेन ओपन करता है। वो आदमी जैसे ही उस डोमेन के अंदर आ रहा होता है, वो आते हुए कहता है कि मुझे इस जगह पे बिना परमिशन के नहीं आना चाहिए था, मुझे इस चीज के लिए माफ कर दो। वो गार्डियन उससे कहता है कि तुम्हें क्या लगा था कि तुम अपने रैंक के बलबूते पे तुम यहाँ पे ऐसे ही आ जाओगे। वो आदमी माफी मांगते हुए कहता है कि तुम मुझे प्लीज माफ कर दो, मैंने यहाँ पे गलती कर दी, बिना परमिशन के यहाँ पे आए। वो गार्डियन उससे कहता है कि तो अब तुम बता दो कि तुम किस चीज के लिए यहाँ पे आए थे। वो आदमी गार्डियन से कहता है कि एक्चुअली मुझे यहाँ पे मेरे टीचर ने भेजा था और उन्होंने कहा था क्या आपने वो प्रीवियस जो इनविटेशन जो हमने भेजा था वो एक्सेप्ट करने वाले हो क्या? अगर आप हमारा इनविटेशन एक्सेप्ट करते हो और सारी चीजें जब सेटल हो जाएगी उसके बाद सिर्फ एक ही हाई पोजीशन पे एक बंदा होगा जिसको सिर्फ आपको सुनना होगा। डोंग ये सुनते हुए सर हैरान होती है और वो कहते हैं कि क्या ये मर्सनरी जो असैसिनेशन हैं वो क्या बिट्रे करने वाले हैं, और अभी ये जो गार्डियन है वो क्या इस इनविटेशन को एक्सेप्ट करने वाला है। सो, आज के लिए बस इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा इस सीरीज के अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय।